राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। मैं shaifali हूँ, shaifali ki duniya में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो यहाँ पर देखिए, मैंने पान के पत्ते की शेप की रेड कलर की वेलवेट की बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस बनाई है गोल्डन कलर के कॉम्बिनेशन के साथ, और बहुत ही प्यारी ड्रेस बनकर तैयार है। मुकुट भी बहुत ही प्यारा है, ये देखिए, ये मुकुट भी मैंने ही बनाया हुआ है और बहुत ही सुंदर ड्रेस हमारी बनकर तैयार है। और अब हमें साथ में चाहिए इसके लिए खूबसूरत सा पटुका। आपने कपड़े के पटुके देखे होंगे बहुत ही अच्छे अच्छे से, लेकिन आज मैं आपके साथ कुछ अलग तरीके का motiyo ka patuka बनाने जा रही हूँ। यहाँ पर मैंने एक सुई में पोत वाली सुई जो आती है, छोटे मोतियों के डालने वाली सुई, क्योंकि अगर आप तुरपाई वाली सुई यूज़ करेंगे तो इसमें मोती नहीं जाएंगे। तो पोत वाली सुई में गोल्डन कलर का धागा ले रखा है और इसमें एक मोती मैंने लास्ट में डालकर लॉक लगा दिया है और जो थोड़ा सा धागा दिख रहा है छोटा मोटा सा, उसको मैं कट कर रही हूँ। और यहाँ पर देखिए धागे में मोती जो है लॉक हो चुका है। अब यहाँ पर मैं डालूँगी अपने बारीक बारीक मोती जो है, ये छोटे छोटे से बहुत ही प्यारे खूबसूरत से कांच के मोती हैं, गोल्डन कलर के, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। और जब भी आप मोती पोत के लें तो सुई का विशेष ध्यान रखें, सुई हमें भी पोत वाली ही चाहिए होती है, क्योंकि अगर ये छोटे थोड़ी छोटी वाली सुई जो हम लोगों के घर में नॉर्मल हम यूज़ करते हैं, उन सुइयों में ये मोती नहीं जाते हैं। और जब हम कोशिश करते हैं तो कभी सुई टूट जाती है तो कभी मोती। तो यहाँ पर बहुत ही बारीक सी पोत वाली मोतियों की सुई आती है, वो डालनी है। और यहाँ पर देखिए हमने यहाँ पर 10 से 12 मोती लेने हैं। आपका मन है वो थोड़ी लंबी लटकन चाहते हैं या थोड़ी छोटी लटकन चाहते हैं, उस हिसाब से हम मोतियों को यहाँ पर पिरो लेंगे। यहाँ पर मैंने पहले छोटे-छोटे मोती डाले थे सारे एक साथ, तो मुझे वो थोड़ा कम अच्छा लग रहा था। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक मोती जो लास्ट का पड़ा था वो रहने दिया है, बाकी के मोती निकाल दिए हैं। अब यहाँ पर मैं एक मोती बड़ा डाल रही हूँ। ये 6 नंबर का मोती है, ये भी गोल्डन कलर का ही मोती है। ये देखिए इस तरीके से एक मोती मैंने बड़ा डाला है। और अब यहाँ पर मैं 12 से 15 मोती इसमें छोटे वाले डालूंगी इस तरीके से देखिए। और कपड़े के पटुके तो हमेशा हम लोगों ने पहनाए हुए हैं अपने गोपाल जी को, लेकिन कुछ अलग करते हैं, उनके बर्थडे पे कुछ स्पेशल करते हैं, इसलिए मैंने ये आइडिया लगाया कि इस बार मैं motiyo ka patuka बनाती हूँ। डिज़ाइनर ड्रेस के साथ डिज़ाइनर पटुका बहुत ही प्यारा लगेगा। और देखिए यहाँ पर 10-12 मोती मैंने डाल दिए हैं और बहुत ही सुंदर पटुका बनकर तैयार है। वीडियो को पूरा देखिएगा, मन लगा कर देखिएगा तो आपको ज़रूर आएगा। बहुत ही इजी तरीके का है ये। और देखिए कितना प्यारी सी एक छोटी सी लटकन बनकर तैयार है। और अभी ये तो शुरुआत है, आगे आगे देखिए कितना ही प्यारा पटुका हमारा बनकर तैयार होगा। तो मैं जल्दी जल्दी से इसको पिरो लेती हूँ और आगे आप देखते जाइए कैसे कैसे मैं इसको कर रही हूँ। अब हम डालेंगे अपने बड़े वाले मोती। बड़े वाले मोती देखिए साइज आप अपनी पसंद से ले सकते हैं, बड़े मोती भी यूज़ कर सकते हैं, इनसे बड़े भी आते हैं, गोल्डन कलर के 8 नंबर 10 नंबर के मोती भी ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मेरे पास पहले से रखे हुए थे 6 नंबर के मोती, उनको ही मैं यूज़ कर रही हूँ और ये भी बहुत ही प्यारे लग रहे हैं।
तो देखिए यहाँ पर मैंने 25 मोती इसमें डाले हुए हैं गोल्डन कलर के। जब बहुत ज़्यादा नहीं लेने हैं क्योंकि फिर वो ज़्यादा लंबा सा पटका हो जाएगा जो Kanha ji के सही से आएगा नहीं, ज़्यादा लंबा रहेगा। तो इस तरह से आप अपने Kanha ji के ब्लाउज़ में लगा के देख सकते हैं। चाहे तो आप सीधे आगे मफलर की तरह डाल सकते हैं या फिर थोड़ा डिज़ाइन अपना चेंज करके अपने हिसाब से आप डाल सकते हैं। और यहाँ पर जब 25 मोती हो गए तो उसके बाद फिर से मैंने 15 छोटे मोती डाले हैं और एक बड़ा मोती डाला है। जैसे लास्ट में हमने पहले शुरुआत में किया था ना, बिल्कुल सेम वैसे ही करना है यहाँ पर। और लास्ट में फिर से एक छोटा सा मोती डाल के और बैक तक उसी मोती से निकाल कर देखिए इसमें से इन्हीं मोतियों में से मैं धागा निकाल दूँगी। छोटे वाले जो मोती मैंने डाले हैं इसी के अंदर से दोबारा से धागे को बैक कर दूँगी पीछे और यहाँ से फिर से हम दोबारा लटकन अपनी दूसरी लटकन बना देंगे। और इसी तरीके से हमें अपना पूरा पटका तैयार करना है। ये देखिए, अब हम फिर से पंद्रह मोती लेंगे छोटे वाले। पंद्रह मोती जब हम छोटे डाल लेंगे, काफ़ी बारीक मोती है, थोड़ा दिक्कत सी होती है और ये सारा काम मैं रात में कर रही हूँ। तो आप लोग भी सोच रहे होंगे काफ़ी धीरे धीरे मोती डाल रही हूँ और मैंने वीडियो को फास्ट कुछ भी नहीं किया इस वीडियो में, बस वॉइस ओवर कर रही हूँ। वॉइस ओवर भी नहीं करनी पड़ती क्योंकि उस टाइम पे मैं बोल बोल कर ही आपके साथ सारा वीडियो शेयर करना चाह रही थी, लेकिन बैकग्राउंड में बहुत ही ज़्यादा शोर हो रहा था, गर्मी बहुत है तो पंखे की आवाज़ भी बहुत ज़्यादा आ रही थी, हाई स्पीड में पंखा चल रहा था, फिर मेरा बेटा है वो भी थोड़ा शोर वगैरह कर रहा था, इसलिए मैंने इस वीडियो को म्यूट बस किया है, बाकी कुछ नहीं किया है। और इस तरीके से देखिए पंद्रह मोती मैंने यहाँ पे डाल दिए हैं, ये देखिए पंद्रह मोती पड़ गए हैं। उसके बाद फिर एक बड़ा मोती डालेंगे, बड़ा मोती डालने के बाद फिर एक छोटा मोती डालेंगे। लास्ट में जो हमारी वो छोटी सी पैजनियों में घुंघरू सी लगती है ना, बिल्कुल वैसे ही Kanha ji के लिए हम बनाएंगे बहुत ही प्यारा सा पटका। और देखिए यहाँ पर छोटा मोती डालने के बाद बड़े वाले मोती से, छोटे वाले मोती से अगर हम धागा पिरोएंगे वापस करेंगे तो तो सारा निकल जाएगा, तो छोटे वाले मोती को रहने देंगे, बाकी बड़े वाले मोती से फिर से अपने धागे को, सुई को धागे में से सारा इस तरीके से निकाल देंगे। थोड़ा सा टाइट कर लेंगे वरना ये धागा फिर ढीला सा हो जाता है और ढीला धागा बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, फिर वहाँ पर दिखने लगता है धागा धागा सा। तो यहाँ पर टाइट करके इस तरीके से देखिए दो लटकन हमारे ये बन गए हैं। आप यहाँ पर जितनी चाहें उतने लगा सकते हैं इसी मेथड से आप। ये देखिए यहाँ पर मैंने चार लगा लिए हैं और जहाँ से हमने स्टार्ट किया था वहाँ पर अभी सिर्फ एक ही है, तो यहाँ से हम फिर से अपनी सुई में धागा डालकर और इसी तरह प्रोसेस से पूरा लगा लेंगे और बहुत ही प्यारा लगेगा ये। देखिए इस तरीके से कुछ आएगा हमारा, मैं भी आपको कंप्लीट कर कर दिखाती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर दोनों साइड पे लटकन लग गए हैं और कितना ही खूबसूरत है। ये देखिए ब्लाउज़ इसके साथ का, और ब्लाउज़ के भी तरीके काफ़ी अलग अलग होते हैं, कोटी वाला भी बनता है। यहाँ पर मैंने सिंपल सा ब्लाउज़ बनाया और ब्लाउज़ में ज़्यादा वर्क नहीं किया है क्योंकि हमारे साथ का पटका है, फिर Kanha ji का हार हो जाएगा तो बहुत ही ज़्यादा अगर वर्क कर दो फिर वो हार वगैरह की खूबसूरती उभर कर सामने नहीं आ पाती है। वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा, अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। राधे राधे।